हेलो बच्चों बच्चों आज हम कर रहे हैं कहानी कौन सी? हाथी और दर्जी की। देखो चित्र में दिख रहा है ना आपको, हाथी और दर्जी। तो चलो करते हैं कहानी स्टार्ट। बड़े ध्यान से सुननी है और अंत तक सुननी है पूरी कहानी। एक गांव में एक दर्जी रहता था जिसका नाम मुस्तफ़ा था। वह बहुत दयालु स्वभाव का परिश्रमी व्यक्ति था। जब वह अपनी दुकान पे कपड़े सिलता रहता था तो उसकी दुकान पर एक हाथी प्रतिदिन आकर खड़ा हो जाता था। दर्जी रोज हाथी को कुछ ना कुछ खाने को देता था, इसीलिए हाथी नियमित रूप से प्रतिदिन दर्जी की दुकान में आने लग गया था। एक दिन दर्जी को किसी काम से बाहर जाना पड़ा। वह उस दिन अपनी दुकान पर बैठ ना पाया तो उसने अपने लड़के से दुकान पर बैठने के लिए कहा और उसका लड़का उस दिन दुकान पर जाकर बैठ गया। लड़के ने दुकान खोली तो हाथी रोज की तरह उस दिन भी दुकान के पास जाके खड़ा हो गया। दर्जी का बेटा बहुत शैतान था। हाथी ने जैसे ही अप, उसकी तरफ अपनी सूंड बढ़ाई तो लड़के ने हाथी की सूंड में सुई चुभो दी। हाथी जोर से चिंघाड़ा और बहुत गुस्सा होकर वहां से चला गया। उसके बाद हाथी एक दिन तालाब पर गया और उसमें से गंदा पानी अपनी सूंड में भर के दर्जी की दुकान पर लौट आया। लड़के ने हाथी को अपनी दुकान की ओर आता देख के मन ही मन सोचा, यह फिर आ गया। अब की बार इस हाथी की सूंड में इतनी जोर से सुई चुभाऊंगा कि फिर वह इस तरफ नहीं आएगा। हाथी जैसे ही दुकान पर पहुंचा तो उसने अपनी सूंड का सारा गंदा पानी उस लड़के पर उड़ेल दिया। दर्जी की दुकान में रखे सब कपड़े भी गंदे हो गए और इससे दर्जी को बहुत नुकसान भी हो गया। फिर लड़के को ये सब देखकर अपने किए पे बहुत पछतावा होने लगा।
तो दोस्तों, ये थी हमारी हाथी और दर्जी की कहानी। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? उससे पहले देखो आप चित्र में क्या दिख रहा है कि सुंड में भरा कीचड़ दर्जी के ऊपर फेंकता हाथी। ठीक है दोस्तों, इस कहानी से हमें शिक्षा मिल रही है, जैसी करनी वैसी भरनी। जैसा उस लड़के ने किया, हाथी ने उसका बदला ले लिया। तो दोस्तों, वह कहते हैं कहते हैं ना, जैसी करनी वैसी भरनी। ऐसा ही कुछ उस दर्जी के बेटे के साथ हुआ। अच्छा करोगे तो अच्छा पाओगे, बुरा करोगे तो बुरा ही पाओगे। तो ये थी हमारी कहानी। अगर आप लोगों को अच्छी लगी, समझ आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thanks for watching. बहुत बहुत धन्यवाद आपका।